देखिए शुक्रवार को 50-50 में चार बड़ी खबरे लादगुसाव जब मनचलों ने यूवक की करदी पिटाई सक्मी यूवक पर लड़की के छरखानी का लगा आरो बिहार के भोजपुर्ज लेके बिहा से एक दर्दनाक खबर सामने आ रही है जहां एक यूवक को मनचले यूवकों ने बेरहमी से पीट-पीट कर घायल कर दिया है घटना बिहा थान शेदर के कुवर्दा गाउं के है जहां बधार में गुरुवार की सुबह यूवकों ने एक गुट बना कर 20 वर्षी एक यूवक की जम कर पिटाई कर दी घटना में गंभी रूप से जखमी यूवक को भियाईस्ते सामुदाइक स्वासकेंद्र लाया गया जहां उसकी गंभी रवस्ता को देखते हुए बेहतर इलाज के लिए सदरस्पताल आरा रेफर किया गया है जहां उसके इलाज करा जा रहा है जखमी यूवक का नाम अंकित कुमार है जो की कुवर्दा गाउनिवासी का मेश्वर सिंग का पुत्र है वो कटिया पंचायत के सरपंच रामेश्वर सिंग का भतिजा है जानकारी के अनुसार उक्त यूवक आरा से पैसेंजर ट्रेन पर सवार होकर अपने गाउं को अर्दह जाने के लिए सरवोदे हौल पर उत्रा इस दोरान ट्रेन में सफर कर रहे यूवको का एक गुट स्टेशन से यूवक को पकर कर जबरन बधार में खीच ले गया तथा लात गूसे और बेल्ट से जम कर पिटाई कर दी जख्मी यूवक के बारे में बताया जा रहा है कि किसी लड़की के साथ छेड़ खानी के मामले में उक्त घटना हुई है जख्मी यूवक द्वारा घटना का आरोप कज राजकन जोपीत शेतर के बरही गाउं के कुछ यूवको पर लगाया जा रहा है पुलीस के अनुसार यूवक का फट बयान आने के बाद कारवाई की जाएगी रुख करते हैं दूसरी खबर की ओर बोजपुर में बालू से काली कमाई बंद पुलीस की पैनी नजर बिहार के बोजपुर में लाल बालू का काले खेल पर बोजपुर पुलीस प्रश्चासन की पैनी नजर देखी जा रही है जिसे बालू माफियाओं में हर कम्प मच गया है लाल बालू के काली कमाई से बालू माफिया सालों साल अपनी आय को बढ़ा रहे हैं पर उनका लाल होना खत्रे की घंटी अब दिख रही है क्योंकि भोजपूर S.P. Sanjay सिंग लगातार बालू माफिया पर शिकंचा कस्ते दिख रहे हैं और उनके साथ भोजपूर D.N. भी उनका बखो भी साथ दे रहे हैं जिस्ते दोनों अफसरों ने पूरे भोजपूर में ख बिहार दरोगा भरती परिक्षा 2021 में भोजपूर जिरे के कई बहु बेटियों ने सफलता की पर्चम लहराई है किसी घर के बेटी तो किसी घर की नई बहु ने दरोगा बनने में काम्याबी हासिल की है अब ला नारी कहीं जाने वाली अब ये थानों की कमान संभालेंगी ह आपने ठीक सुना है उद्वंध नगर ठानशेतर के पुर्वी डेमा दुबॉली एवं निवास इजडियेम टेसलाल सिंग की बेटी सीमा यादव के दरोगा बनने पर परिवार सहित पूरे गाउं में खुशी की लहर दोर परी है वहीं संदेश ठानशेतर के पिंजरोई गाउं के वेवसाई हिरालाल केशरी की नई बहु पूजा कुमारी ने बिहार दरोगा में सफलता पाई है और अपने माता पिता सहित सास ससूर और पती का नाम भी रोशन किया है वहीं जगदीशपूर के दुलिंगंज गाउं में ट्यूशन पढ़ा कर एक बढ़ए के बे जगदीशपूर नगर में बीजेपी कारेकर ताओं ने बैठक कर 28 और 29 जुलाई को होने वाले राश्ट्रिय नेताओं के प्रवास को लेकर हुआ विचार विमाश बिहार के बोजपूर जिले के जगदीशपूर नगर के वार्ड नंबर 16 हिस्तित्रिजिया धर्मशाला में जगदीशपूर विधान सभा के भारतिये जंतापार्टी के प्रमुख कारेकर ताओं की बैठक हुई कारिक्रम की अध्यक्षता नगर अध्यक्ष आदेते कुमार वं संचालन बीजेपी ग्रामिन मंडल अध्यक्ष विवेक सिंग कुश्वाह ने की जिसमें भारतिये जंतापार्टी के आगामी 28 जुलाई और 29 जुलाई को होने वाले राश्ट्रिये नेताओं के प्रवास च पुलीस ने अलग-अलग मामलों में एक वारंटी और एक अभ्यूक्ष को किया गिरफतार वही दूसरा आरोपी नसरतपुर से 92 बाइस के अभ्यूक्त इंदरदेव यादव का पुत्र राजेंदर यादव बताया जा रहा है पुलीस दोनों अभ्यूक्तों को गिरफतार क संदेश थाने ले आई और कोविड-19 के जाज के बाद जेल फिस दिया गया इस खबर को अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी को दबाईए फेस्बुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो लाइक और वीडियो को शेर कीजे और प्ले स्टोर से बोस्पूर म्यूस एप को इंस्टॉल कीजिए